नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम dharmendershah है, मैं एक एल आई सी एडवाइज़र हूँ। दोस्तों, आज मैं एक ऐसा term plan आपको बताने जा रहा हूँ जो भी इसका प्रीमियम आप पे करेंगे वो रिटर्न मिल जाएगा। मतलब जो भी आपका expense होगा term plan के अंदर वो मैच्योरिटी पे मिल जाएगा। तो कैसा रहेगा term plan? क्योंकि बेसिकली क्या होता है term plan में, आप जो भी प्रीमियम पे करते हैं उसका कोई भी मैच्योरिटी नहीं होता है। इन केस अनफॉर्चुनेट इवेंट होता है उस सिचुएशन में नॉमिनी को पैसा यहाँ पे दे दिया जाता है, पर term plan में कभी मैच्योरिटी नहीं होता है। तो दोस्तों, मैं एक ऐसा term plan आपके लिए लेकर आया हूँ जिसमें मैच्योरिटी भी है। मतलब जो भी आपका इन्वेस्टमेंट होगा term plan के अंदर वो आपको रिटर्न मिल जाएगा, यानी कि आपका जीरो कॉस्ट का expense रहेगा इस term plan में। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को अंत तक देखें, समझें और किसी भी एल आई सी एडवाइज़र भाई के पास जाकर इस प्लान को आप परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों, बेसिकली क्या है कि यहाँ पे मैंने 25 लाख रुपए का term plan लिया है, ठीक है। 25 लाख रुपए का term plan है, प्लस यहाँ पे साढ़े तीन लाख रुपए का एक एडिशनल यहाँ पे रिस्क कवर ऐड हो जाता है, तो लगभग साढ़े अट्ठाईस लाख रुपए का आपको रिस्क कवर मिलेगा विद रिड्यूस बेसिस पे। मैं बहुत ही विस्तार से आपको समझाने की कोशिश करूँगा, तो वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, ये जो term plan है, जो एल आई सी का एक ऐसा प्लान है जिसमें आपके पास कुछ ऑप्शंस मिलते हैं। 30 साल का टर्म आप लेते हैं इस प्लान के अंदर तो आपको प्रीमियम केवल 10 साल ही पे करना है, ठीक है। 10 साल के बाद आपने कोई भी प्रीमियम पे नहीं करना है और आपको 25 लाख रुपए का term plan आपको 30 साल के लिए यहाँ पे मिल जाएगा। तो बेसिकली क्या है, यहाँ पे आपका मंथली जो इंस्टॉलमेंट रहेगा वो 5000 रुपीज़ रहेगा। आपको पे करना है ओनली 10 ईयर्स। 10 ईयर्स के बाद आपने कोई भी इंस्टॉलमेंट पे नहीं करना है, ठीक है। और जब, जब आप प्रीमियम पे करेंगे, फर्स्ट प्रीमियम पे करेंगे, तब से लेकर आपका 30 साल तक कंटिन्यूस आपका 25 लाख रुपए का रिस्क कवर रहेगा। प्लस अभी आज अगर परचेज़ करते हैं तो आज से लेकर 16 साल तक, ठीक है, आज से लेकर 16 साल तक कंटिन्यूस आपका जो रिस्क कवर रहेगा अट्ठाईस लाख, अट्ठाईस लाख पचास हज़ार रुपये का रहेगा। 16 साल के बाद, 16 साल से लेकर 30 साल तक का जो term plan आपके पास रहेगा वो 25 लाख रुपए का रहेगा। क्योंकि यहाँ मैंने दो प्लान का कॉम्बिनेशंस लिया है जिसमें साढ़े तीन लाख रुपए एडिशनल जो आपका रिस्क कवर रहेगा वो 16 साल तक के लिए ही रहेगा, उसके बाद समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका मंथली इंस्टॉलमेंट जाएगा फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। 10 साल आपने प्रीमियम पे करना है और एक जीरो, एक साल से लेके, मतलब जीरो साल से लेके जब आपकी पॉलिसी स्टार्ट होती है और 16 साल तक आपका जो रिस्क कवर रहेगा वो साढ़े अट्ठाईस लाख रुपये का रहेगा। और 16 साल के बाद और 30 साल के बीच में जो आपका जो रिस्क कवर रहेगा वो 25 लाख रुपए का रहेगा, ठीक है।
दोस्तों दस साल के बाद आपने कोई प्रीमियम पे नहीं करना है। दोस्तों सोलह साल के बाद, सोलह साल के बाद एक मेच्योरिटी वैल्यू मिलेगी जिसका अमाउंट होगा पाँच लाख बिरासी हज़ार रुपये, जो आज का जो करंट रेट ऑफ बोनस है उसके बिहाफ पे कैलकुलेट किया गया, जिसकी मेच्योरिटी जो है सोलह साल के बाद आपको मिलेगी पाँच लाख बिरासी हज़ार रुपये। दोस्तों इसमें हमारा टोटल जो प्रीमियम कितना गया वो गया पाँच लाख पचहत्तर हज़ार रुपये, यानी दस साल के अंदर जो आपका प्रीमियम गया वो पाँच, पाँच लाख पचहत्तर हज़ार रुपये के अराउंड आपका प्रीमियम गया है। तो दोस्तों ये फर्स्ट ईयर प्रीमियम जो एक्चुअली क्या है, यहाँ पे मैंने राउंड फिगर लिया पाँच हज़ार पे, थोड़ा सा अप एंड डाउन हो सकता है, तो यहाँ पे अगर आप एनुअल पे करेंगे तो यहाँ पे प्रीमियम आपका कम हो जाएगा। मैं बात करता हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपका जो मंथली इंस्टॉलमेंट जाएगा वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ जाएगा। टेन ईयर्स पे करना है, टेन ईयर्स के बाद आपने पे नहीं करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको जी एक जब आपकी पॉलिसी चालू होगी तब से लेकर सोलह साल तक जो आपका रिस्क कवर रहेगा वो अट्ठाईस लाख पचास हज़ार रुपये का रहेगा, और सोलह साल से लेकर तीस साल तक का जो आपका रिस्क कवर रहेगा वो पच्चीस लाख रुपए का रहेगा। क्लियर है? सोलह साल में एक मेच्योरिटी वैल्यू मिलेगी जिसका अमाउंट होगा पाँच लाख बिरासी हज़ार रुपये, जो कि जो भी अभी इस प्लान का करंट रेट ऑफ बोनस है उसके भी पे मैंने कैलकुलेट करके ये कैलकुलेशंस निकाला है, जिसका मेच्योरिटी अमाउंट रहेगा पाँच लाख बिरासी हज़ार रुपये, जो कि बिल्कुल टैक्स फ्री रहेगा। और इस दोनों प्लान का मिश्रण करने के बाद जो आपका दस साल के अंदर जो टोटल अप्रॉक्सीमेट प्रीमियम पे होगा वो समथिंग आपका पौने छः लाख रुपए के आसपास होता है, यानी कि जो भी आपने प्रीमियम पे किया वो आपको सोलहवें वर्ष रिटर्न मिल गया। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पच्चीस लाख रुपए का रिस्क कवर मिल गया विदाउट कॉस्ट, बिना expense के आपको पच्चीस लाख रुपए का यहाँ पर आपको Term plan मिल गया। दोस्तों देखिए जब भी आप Term plan लेते हैं उसके साथ एक ऐसा एंडोमेंट प्लान लीजिए, अगर आप तीस साल का लेते हैं तो आप तीस साल का एंडोमेंट प्लान ले सकते हैं, बट इस जो Term plan है जीवन सरल बीमा, ये प्योर Term plan है एल आई सी का, तो इसमें ऑप्शंस होता है कि आप तीस साल का टर्म लेंगे तो तीस साल का प्रीमियम जो है वो आप दस साल के अंदर पे कर सकते हैं। तो मैंने ये वाला ऑप्शंस लिया है, ठीक है। इसमें क्या होगा कि हमें तीस साल प्रीमियम पे नहीं करना, हमें दस साल ही पे करना है। और जीवन लाभ का एक पॉलिसी है, ठीक है। मैं प्लान पहले आपको वेरीफाई कर देता हूँ कि मैंने कौन कौन सा प्लान लिया है। दोस्तों यहाँ पे मैंने दो प्लान लिया है, एक जीवन लाभ टेबल नंबर नौ सौ छत्तीस है, यहाँ पे सोलह साल का टर्म है, दस साल का पीपीटी है, यानी सोलह साल के टर्म में आपको दस साल प्रीमियम पे करना है, ठीक है। और साढ़े तीन लाख रुपये का मैंने यहाँ पे सम इंश्योर्ड लिया है, क्लियर है। दूसरा जो प्लान है सरल जीवन बीमा, जिसका टेबल नंबर है एट फाइव नाइन, यहाँ पर मैंने पच्चीस लाख रुपये का सम इंश्योर्ड लिया है और यहाँ पर पार्टी का एज लिया तीस साल, क्लियर है। और तीस साल का टर्म लिया है, दस साल का पीपीटी लिया है, यानी दोनों प्लान में सेम है कि हमें दस साल ही प्रीमियम पे करना है। दस साल के बाद हमने कोई भी प्रीमियम पे नहीं करना एल आई सी को। सोलह साल में एक मेच्योरिटी है जिसका अमाउंट है पाँच लाख बिरासी हज़ार रुपये, क्लियर है। सोलह साल में आपको एक टैक्स फ्री अमाउंट मिल जाएगा जिसका अमाउंट रहेगा पाँच लाख बिरासी हज़ार रुपये। और आपका दस साल के अंदर अप्रॉक्सीमेट पौने छः लाख रुपये का इन्वेस्टमेंट हुआ, जो कि आपको सोलहवें साल आपको रिटर्न मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे जीरो साल से लेके सोलह साल तक आपको साढ़े अट्ठाईस लाख रुपए का रिस्क कवर मिल रहा है और सोलह साल से लेके तीस साल तक आपका जो रिस्क कवर रहेगा पच्चीस लाख रुपए का। तो दोस्तों एक तरफ से देखा जाए आपका नो कॉस्ट में आपको Term plan मिल जा रहा है। तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट अगर आप लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो किसी भी एल आई सी एडवाइज़र भाई के पास जाकर इस दो प्लान का मिशन जो मैंने क्रिएट किया है उसको आप परचेज़ कर सकते हैं, ताकि आपका Term plan भी हो जाए और एक मैच्योरिटी मिल जाए। जो भी आपका expense, जो आपका Term plan में पैसा जो गया है वो आपको एक मैच्योरिटी के रूप में आपको मिल जाए, जिसमें आपका जीरो expense रहेगा। तो दोस्तों I think मेरा मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होता है कि आपको अवेयर करना कि आप एक अच्छा प्लान परचेज कर लें। तो दोस्तों वीडियो समाप्त करने का समय आ चुका है। दोस्तों अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। जुड़ने के लिए करना क्या होगा, वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको प्रेस करके आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो thank you very much for watching this video. Bye.